नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Naresh Bhari. आज हम इस वीडियो में आईआर के सिद्धांत Social Constructivism को पढ़ेंगे। Social Constructivism को हिंदी में सामाजिक रचनावाद और कुछ अलग भी इसके अनुवाद मिलते हैं, लेकिन अपने Social Constructivism ही बोलेंगे। नाइनटीन एटीज़ और नाइन्टीज़ में, यहाँ नाइनटीन एटीज़ में हम देखते हैं कि आईआर में जो डेवलपमेंट हो रहे हैं वो हैं क्रिटिकल थियरीज़ का विकास हो रहा है, यानी प्रमुख हो रही है। पोस्ट मॉडर्न थियरीज इसी का ही पार्ट है एक तरीके से, या इसी टाइप का। पोस्ट मॉडर्न थियरीज में जैसे क्रिटिकल थियरी है, फेमिनिज्म है, ये सिद्धांत डेवलप हो रहे हैं। इसके साथ साथ एक टर्न है नॉर्मेटिव टर्न, यानी वापस नॉर्म्स आईआर में महत्वपूर्ण हो रहे हैं। और सोशियोलॉजिकल थियरी, सोशियोलॉजिकल थियरी का भी एक तरीके से टर्न है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में एक सिद्धांत आता है Social Constructivism. दो नाइनटीन एटीज़ में अमेरिका में आता है, लेकिन नाइनटीन एटीज़ में इतना लोकप्रिय नहीं होता, यह नाइनटीन नाइन्टीज़ में जाकर के लोकप्रिय होता है। यह सिद्धांत जो रैशनलिस्ट थियरी है, रैशनलिस्ट थियरी में मुख्यतः जो नियो नियो डिबेट के जो पार्ट, पार्टिसिपेंट थे, neo liberalism and neo realism, ये रैशनलिस्ट थियरी कहलाते हैं, क्योंकि ये जो रैशनलिस्ट चॉइस थियरी और जो इकोनॉमिक्स की मनुष्य की संकल्पना है कि मनुष्य एक रैशनलिस्ट इगोइस्ट है और वो अपने रैशनलिस्ट इगोइस्ट है और वो अपने यूटिलिटेरियन पर्पजेज को सॉल्व करने के लिए, मैक्सिमाइजेशन के लिए काम करता है। तो इस धारणा पर नियो रियलिस्ट और नियो लिबरलिज्म टिके हुए हैं। तो ये सिद्धांत रैशनलिस्ट सिद्धांत कहलाते हैं। दूसरी तरफ जो क्रिटिकल थियरीज हैं, क्रिटिकल थियरीज यानी खुद critical theory, post modernism, feminism, ये सारे सिद्धांत क्रिटिकल थियरी कहलाते हैं, जो रेडिकल इंटरप्रिटेशन और एंटी फाउंडेशनल थियरी भी इनको कहते हैं। ये सिद्धांत हैं। ये जो रैशनलिस्ट सिद्धांत है उन्हें फाउंडेशनल थियरी भी कहते हैं, फाउंडेशनल थियरी। और जो क्रिटिकल थियरीज हैं इनको एंटी फाउंडेशनल थियरी भी कहते हैं। फाउंडेशनल थियरी जो मान कहती है कि भी ऑब्जेक्टिव नॉलेज संभव है, और एंटी फाउंडेशनल थियरी ये कहती है कि ऑब्जेक्टिव नॉलेज संभव नहीं है। तो ये एकदम जुदा दो स्ट्रीम हैं आईआर की। और जो क्रिटिकल थियरी है ये नाइन्टीज़ में ही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, यद्यपि इनका डेवलपमेंट पहले से स्टार्ट हो जाता है। तो इन दोनों दो जो ध्रुव हैं, इन दोनों के बीच में गैप है ना, उस गैप को भरती है Social Constructivism. अब इस गैप को Social Constructivism कैसे भरती है, इसकी ऑन्टोलॉजी, एपिस्टेमोलॉजी, मैथडोलॉजी और एक्सियोलॉजी, कोई सिद्धांत है तो उसके चार पैरामीटर्स हैं, चार पिलर्स हैं जो उसमें अंतर रखते हैं अन्य सिद्धांतों से। तो वो कौन है, वो कैसे हैं जो इन दोनों के बीच में गैप को ब्रिज करते हैं, देखते हैं। Social Constructivism जो टर्म है वो निकोलस जी ओनफ ने 1989 में वर्ल्ड आर मेकिंग उनकी जो रचना थी उसमें दिया। Social Constructivism जैसा मैंने बताया एटीज़ में आती है यूएसए में, लेकिन लोकप्रिय होती है नाइन्टीज़ में। तो जो कारण, महत्वपूर्ण कारण हैं लोकप्रियता के, उनमें सबसे महत्वपूर्ण है शीत युद्ध का अंत। क्योंकि जो रैशनलिस्ट थियरी थी, जो दोनों नियो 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 लिबरलिज्म और नियो रियलिज्म, दोनों ने यह भविष्यवाणी नहीं की थी या दोनों ने यह सोचा ही नहीं था कि कोल्ड वार है वो ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि दोनों जैसे नियो रियलिस्ट हैं तो वो बाईपोलर सिस्टम को स्टेबिलिटी की बात करते हैं। वो कहते हैं कि जब सिस्टम बाईपोलर हो जाता है तब तो स्टेबिलिटी ज़्यादा आती है, जबकि हुआ ये था कि शीत युद्ध ख़त्म हो गया था। वैसे ही अन्य जो कारक थे अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक सिद्धांतों में, जो सोशियोलॉजिकल एंड क्रिटिकल टर्न है उसका योगदान है। नियो नियो डिबेट की जो क्रिटिसिज्म हुई उसने नियो नियो डिबेट ने भी जो रेस्पॉन्स दिया वो, तथा खुद इसकी जो Social Constructivism है इसकी योग्यता तो डेफिनेटली है ही, तभी उसकी लोकप्रियता हुई। Social Constructivism सिद्धांत के जो आधारभूत विशेषताएं हैं वो हम देखते हैं एक एक करके। फर्स्ट, Social Constructivism सिद्धांत एक सबस्टेंटिव थियरी नहीं है, एक सामाजिक सिद्धांत है। देखिए, सबस्टेंटिव थियरी क्या होती है, जो आईआर का या इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का एक जो कोर इश्यूज हैं या एक अल्टरनेट प्रस्तुत करती है कि भाई ये आईआर है, यानी जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का एक अल्टरनेट प्रस्तुत करती है, महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को एड्रेस करती है। वहीं जो सोशल थियरी होती है ये कोई अल्टरनेट प्रस्तुत नहीं करती हैं पूरी आईपी का, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का, जबकि ये एक तरीके से ये ऑफर करती हैं कि हमें सामाजिक ओरिजिन का और समाज में एजेंट्स, एक्टर्स, इंस्टीट्यूशंस, स्ट्रक्चर्स, इनका अध्ययन करना चाहिए। तो इस तरह से ये कहना कि ये अपन समाज वो जो rationalist neo neo rationalist theory है उनका अल्टरनेट है, एक तरीके से ये अल्टरनेट नहीं है, ये थोड़ा अलग हैं उनसे, यानी एकदम अल्टरनेट सिद्धांत नहीं है। एक तरीके से यूँ समझिए कि एक एपिस्टेमोलॉजिकल अप्रोच है, एक ऑन्टोलॉजिकल रुझान है, पूर्णतया सब्सटेंटिव थियरी नहीं है। यही बात क्रिटिकल थियरी के लिए भी कही जाती है कि ये कोई अपने को एक वर्ल्ड ऑफर नहीं करती कि भी ये ट्रुथ होने वाला है। ये कहती है कि हमें ट्रुथ को ऐसे जानना चाहिए, ट्रुथ की रचना ऐसी होती है, ट्रुथ का स्वरूप ऐसे होता है। तो इस वजह से यह एक सब्सटेंटिव थियरी नहीं है, एक सोशल थियरी है। आइडियलिज्म के प्रति प्रतिबद्धता, आइडियेशनलिज्म या आइडियलिज्म का अर्थ यह है कि यह सिद्धांत ये कहते हैं कि जो रैशनलिस्ट थियरी है नियो नियो, उन्होंने मटेरियल पर इतना ज़्यादा फोकस किया है कि आइडियाज़ की कीमत को ये लोग भूल गए हैं। और आइडियाज़ की कीमत Social constructivism किस में स्वीकार करते हैं कि आइडिया आइडियाज़ डिसाइड करते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन का स्वरूप कैसा होगा, उसका रूपांतरण कैसा होगा, यानी उसको ट्रांसफॉर्म वो कैसे होता है, संरचनाएं हैं उनका स्वरूप कैसा होगा, वो कैसे शेप लेती हैं, वैधता कैसे मिलती है, यानी कोई चीज़ कोई काम है वो फंक्शन कोई काम है उसको लेजिटिमेसी कैसे हासिल होती है। तो इस तरीके से आइडियाज़ हैं वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं संरचना के अस्तित्व, संरचना के स्वरूप, संरचना की वैधता को निर्धारण करने में, जबकि जो रैशनलिस्ट सिद्धांतकार हैं वो मटेरियल फोर्सेज पर ही ज़्यादा बल देते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं कि Social constructivism है वो भी एक संरचनावादी सिद्धांत है, स्ट्रक्चरल थियरी है। <coughs> स्ट्रक्चरल थियरी है, जैसे नियो रियलिज्म स्ट्रक्चरल थियरी है, लेकिन इनकी जो स्ट्रक्चर है वह रैशनलिस्ट सिद्धांत से अलग है। ये स्ट्रक्चर की बात करते हैं सोशल स्ट्रक्चर की, जो डायनेमिक है और वो कैसे एजेंट और एजेंसी के म्यूचुअल कॉन्स्टिट्यूशन से बिल्ट होती है, ये हम आगे देखेंगे। रग्गी का कथन फेमस है, constructivism is about human consciousness and its role in international life. जो संरचनाएं हैं, सामाजिक संरचनावादी जिन संरचनाओं को महत्वपूर्ण मानते हैं, वो संरचनाएं ह्यूमन इंटरेक्शन का परिणाम है, यानी ह्यूमन इंटरेक्शन से स्ट्रक्चर बिल्ट होते हैं। लेकिन ये जो इंटरेक्शन है, ये जो आइडिएशनल फोर्सेज हैं जैसे नॉलेज, जो बिलीफ सिस्टम है, जो नॉर्म्स हैं, प्रैक्टिसेज हैं, इन सबसे यह बनता है। यानी मानव के इंटरेक्शन से संरचनाएं बनती हैं और ये जो इंटरेक्शंस हैं ये इन आइडिएशनल फोर्सेज से शेप लेता है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि किस प्रकार से जो आइडियाज़ एंड नॉर्म्स हैं वो Social Constructivism का आधार है। उसकी जो मुख्य रियलिटी की संरचना है, ऑन्टोलॉजिकल पर्सपेक्टिव है, वो आइडिएशनल है, आइडिएशनल के प्रति प्रतिबद्ध है। Social Constructivism में एक महत्वपूर्ण अध्ययन है फिनमोर एंड स्किनिक का 1998 का। उन्होंने नॉर्म साइकिल बताया कि किस तरीके से जो नॉर्म्स हैं वो स्थान ग्रहण करते हैं और प्रतिस्थापित होते हैं। उन्होंने बताया कि तीन स्टेज होती है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनता है, norms emergence, norms cascade and internalization. Norms emergence यानी <clears throat> norms का उदय होता है, नॉर्म्स कैस्केड यानी ये प्रसार होता है, और इंटरनलाइजेशन का अर्थ यह है कि कोई नॉर्म्स है वह इतना ज़्यादा स्वीकार्य हो जाता है कि वो एक गिवन रियलिटी की तरह लगने लग जाता है। उस नॉर्म्स की जो द्वारा स्थापित यथार्थ है वो हमें एक गिवन यथार्थ की तरह लगने लग जाता है बजाय कंस्ट्रक्टेड रियलिटी के। तीसरी जो विशेषता है वह है होलिज्म के प्रति प्रतिबद्धता। देखिए, जो रैशनलिस्ट हैं वो इंडिविजुअल ऑन्टोलॉजी में बिलीव करते हैं और सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट होलिस्ट ऑन्टोलॉजी में बिलीव करते हैं। ऑन्टोलॉजी, एपिस्टेमोलॉजी, ये जो टर्म्स हैं ये मुश्किल हैं, इनको थोड़ा समझना कि क्या है। ऑन्टोलॉजी जिसे हिंदी में तत्व मीमांसा बोलते हैं, इसका अर्थ यह है कि जो रियलिटी है उसका स्वरूप कैसा है। तो रैशनलिस्ट ये मानते हैं कि जो इंडिविजुअल है, यानी नियो लिबरलिस्ट और नियो रियलिस्ट का जो इंडिविजुअल है वो कैसा है, प्री सोशल है, यानी वह समाज से के अस्तित्व से पहले ही है और समाज के प्रति ओब्लिगेशन नहीं है, और समाज एक तरीके से उसकी जो वरीयताएं हैं, उसका स्वरूप है, वो तय नहीं करता है। वह जो इंडिविजुअल है वो रैशनलिस्ट इगोइस्ट वाला है, यानी अपनी जो यूटिलिटेरियन बेनिफिट्स हैं, यूटिलिटेरियन यूटिलिटीज़ हैं, उनको मैक्सिमाइज करने के लिए काम करता है।
और जो ऐसा इंडिविजुअल है जो रैशनलिस्ट इगोइस्ट है, इन सब के जोड़ से ही होल बनता है, होल यथार्थ यानी संपूर्ण रियलिटी बनती है। यह है इंडिविजुअलिस्ट इगोइस्ट, इंडिविजुअलिस्ट ऑन्टोलॉजी। वहीं जो सामाजिक रचनावादी हैं, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट है, वो ये कहते हैं कि होलिस्ट ऑन्टोलॉजी यानी जो संपूर्ण है उसको वो कोई इंडिविजुअल का योग मात्र नहीं है, और इंडिविजुअल का जो अस्तित्व है वह संपूर्ण के साथ ही संभव है, अदरवाइज नहीं है। यानी कहने का मतलब कि इंडिविजुअल्स है वो उसकी रचना सोशल है, यानी इंडिविजुअल क्या है, यह समाज से अलग करके उसे नहीं देखा जा सकता, वह सोशली कंस्ट्रक्टेड है और समाज है वह इंडिविजुअल का योग मात्र नहीं है। तो ये होलिस्ट ऑन्टोलॉजी है जिसमें इंडिविजुअल और रियलिटी को ऐसे टुकड़ों में ब्रेक करके और उन टुकड़ों को जोड़ने मात्र से वह संपूर्ण नहीं बन जाता, जबकि व्यक्ति जो यूनिट्स है उसका अस्तित्व संपूर्ण के अस्तित्व के साथ ही संभव है। गजीनी ने Social Constructivism को डिफाइन करने के लिए कहा कि तीन आधारों पर यह जो रैशनलिस्ट सिद्धांत है उनसे अलग हैं। उन्होंने कहा एपिस्टेमोलॉजिकल क्लेम है इनके, तो एपिस्टेमोलॉजिकल क्लेम इनके ये हैं कि जो नॉलेज है वह सोशली कंस्ट्रक्टेड है, यानी ज्ञान है वह सामाजिक रूप से संरचित या सामाजिक रूप से रचित ज्ञान है। ऑन्टोलॉजिकल क्लेम है कि रियलिटी भी सोशली कंस्ट्रक्टेड है, reality is socially constructed. Reflexive claim से तात्पर्य यह है कि 1988 में क्योहेन ने यह टर्म दिया था रिफ्लेक्सिविटी। रिफ्लेक्सिविटी क्या होती है? रिफ्लेक्सिविटी से तात्पर्य है कि जो एजेंट्स और जो यूनिट्स और स्ट्रक्चर है उनके बीच में इंटरेक्शन होता है और उस इंटरेक्शन से ही नॉलेज एंड रियलिटी का निर्माण होता है। तो रिफ्लेक्सिविटी एक तरीके से जो नियो रियलिस्ट क्लेम है कि knowledge and fact and values की डायक्टोमी संभव है, रियलिटी एज ए गिवन है, एंडोजिनस है, एस सॉरी एक्सोजिनस है, इन सब के अलग है। रिफ्लेक्सिविटी ये दावा करती है कि व्यक्ति और समाज की संरचना के मध्य इंटरेक्शन होता है और उस इंटरेक्शन से ही यथार्थ का निर्माण होता है। तो ये एक तरीके से वही विशेषता है। ये जो सिद्धांत हैं, भले ही वो नारीवाद हो, क्रिटिकल थियरी हो, पोस्ट मॉडर्निज्म हो, इनकी भी एक विशेषता है कि ये रिफ्लेक्सिविटी को में रिफ्लेक्सिविटी में विश्वास करते हैं। तो यहाँ Social constructivism के अर्थ में ये कहना चाहते हैं गजनी कि रिफ्लेक्सिविटी क्लेम है, यानी नॉलेज एंड रियलिटी भी म्यूचुअली कंस्टिट्यूटेड हैं, यानी नॉलेज से रियलिटी स्ट्रक्चर लेती है और रियलिटी से नॉलेज स्ट्रक्चर लेता है। म्यूचुअली कॉन्स्टिट्यूटेड हैं, म्यूचुअली यानी साझा रूप से निर्मित हैं। तो ये Social constructivism की तीन विशेषताएं इन्होंने बताई। रिजेक्ट यूनिटी ऑफ साइंस, समाज सामाजिक रचनावाद यूनिटी ऑफ साइंस की जो बिलीफ है, यूनिटी ऑफ साइंस की बिलीफ ये मानती है कि जो नेचुरल साइंस हैं और सोशल साइंस हैं उनको मिलाया जा सकता है, उनमें एक जैसी मेथडोलॉजी अपनाई जा सकती है। सामाजिक विज्ञान भी वैसा ही है जैसे प्राकृतिक विज्ञान है, क्योंकि सामाजिक विज्ञान का या सामाजिक संसार है वो भी, उसका भी अध्ययन वैसे ही संभव है जैसे भौतिक विज्ञान भौतिक यथार्थ का करती है। लेकिन सामाजिक रचनावाद Social constructivism इस हाइपोथेसिस को खारिज करता है। वो ये कहता है कि यह सही नहीं है, क्योंकि जो नेचुरल वर्ल्ड है वो जो नेचुरल फैक्ट हैं, जिन्हें वो ब्रूट फैक्ट बोलता है कि ब्रूट फैक्ट से मिलकर बना है। ब्रूट फैक्ट का अर्थ है कि ये मनुष्य के अस्तित्व पर इनका अस्तित्व नहीं टिका हुआ, मनुष्य के अस्तित्व पर इनका अस्तित्व नहीं टिका हुआ। यानी अगर हम किसी गिरते हुए पिंड का अध्ययन करना चाहते हैं तो वो पिंड वैसे ही गिरेगा, भले ही ऑब्जर्वेंट ए है, बी है या सी है। तो इस तरह से नेचुरल वर्ल्ड है वो उसका अस्तित्व सभी व्यक्तियों के लिए समान है और उसका मनुष्य के साथ, मनुष्य के अस्तित्व पर उनका अस्तित्व नहीं टिका हुआ। वहीं सोशल वर्ल्ड को वेंट ये कहते हैं, या जो सामाजिक रचनावादी हैं वो ये कहते हैं कि ये सोशल फैक्ट से मिलकर बना होता है और सोशल फैक्ट्स का जो अस्तित्व है वह ह्यूमन एग्रीमेंट पर टिका होता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे विकास क्या है, ह्यूमन राइट क्या है, रिफ्यूजी कौन होंगे, ये सब मनुष्य ने, मनुष्य की जो आपसी सहमति है वही इसे डिफाइन करती है। जैसे फॉर एग्जांपल शरणार्थी हैं, तो शरणार्थी जैसे माइग्रेशन हमेशा से रहा है, मानव समाज में माइग्रेशन एक समाज से दूसरी जगह हमेशा आते जाते रहे, लेकिन ये रिफ्यूजी की जो संकल्पना है यह बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है। लेकिन रिफ्यूजी की संकल्पना मानव की जो एक्शन है उसको लेजिटिमाइज करती है। ऐसे ही ह्यूमन इंटरवेंशन की संकल्पना है। इवन विकास क्या है, विकास पर कैपिटा इनकम में नापा जाएगा या विकास जीडीपी ग्रोथ के रूप में नापा जाएगा या पर्यावरण पर क्षति के आधार पर नापा जाएगा। ये जो सारी संकल्पनाएं हैं ये ह्यूमन एग्रीमेंट पर डिपेंड करती है, मानव की सहमतियों पर निर्भर करती है। इसलिए ये सोशल फैक्ट्स हैं और ये ब्रूट फैक्ट से अलग हैं और सोशल वर्ल्ड है वो इनसे मिलकर बना होता है। इसलिए साइंस, नेचुरल साइंस और सोशल साइंस की यूनिटी संभव नहीं है। सामाजिक रचनावाद की जो अगली आधारभूत विशेषताएं हैं वो है रियलिटी is socially constructed, यथार्थ सामाजिक रूप से रचित होता है। यथार्थ सामाजिक रूप से रचित होता है, इसके मायने हैं कि एक्टर है वो सोशल है, यानी वो प्री सोशल नहीं है, एज ए गिवन नहीं है। एक्टर समाज ही उसे रचित करता है, यानी एक्टर के जो आईडी हैं यानी आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी है, उसके जो इंटरेस्ट हैं, ये सब सामाजिक जो संरचनाएं हैं, सामाजिक जो वैल्यूज़ हैं, बिलीफ सिस्टम है, नॉलेज है, नॉर्म्स हैं, प्रैक्टिसेज हैं, ये तय करती है। कहने का मतलब नर्चरिंग है वह एक्टर की आईडी और इंटरेस्ट को तय करने में महत्वपूर्ण है बजाय नेचर के। तो यथार्थ को सोशल कंस्ट्रक्टेड मानने का अर्थ है कि जो एजेंट्स हैं और जो स्ट्रक्चर हैं उनके बीच में एक तरह का म्यूचुअली कंस्टिट्यूशन है। व्यक्ति अपने संसार की व्याख्या और रचना करता है, यानी व्यक्ति अपने संसार की व्याख्या भी करता है और रचना भी करता है। और ये व्याख्या और रचना किस आधार पर करता है? ज्ञान, प्रतीक, अवधारणाएं, नियम, कैटेगरीज के द्वारा। तो इस तरीके से जो ये रियलिटी है ये ऑब्जेक्टिव है, लेकिन सामाजिक तथ्यों से मिलकर बनी है। ऑब्जेक्टिव किस लिए है? ऑब्जेक्टिव इस अर्थ में है कि भले ही यह सामाजिक तथ्यों से निर्मित होती है, लेकिन यह इतनी ज़्यादा, जैसे नॉर्म्स इंटरनलाइजेशन बताया था फिनिक ने कि इतनी ज़्यादा इंटरनलाइज हो जाती है कि ये हमें गिवन रियलिटी की तरह लगती है। यद्यपि सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट ये कहते हैं कि हमें इसे डीनेचुरलाइज करना है कि जो यथार्थ होता है वो गिवन लगने लग जाता है, लेकिन वह सोशली कंस्ट्रक्टेड होता है। तो यही एक कहते हैं कि ये यद्यपि ऑब्जेक्टिव लगती है लेकिन यह सोशल फैक्ट से मिलकर बनी होती है। ब्रूट फैक्ट्स और सोशल फैक्ट्स का अंतर हम समझ चुके हैं। सोशली कंस्ट्रक्टेड रियलिटी से ये तात्पर्य भी है कि इंटर सब्जेक्टिव मीनिंग या इंटर सब्जेक्टिव जो बिलीफ्स होते हैं उनसे यह रचित होती है। तो ये भी सामाजिक जो रचनावादी हैं उनका एम है कि हमें <clears throat> दो एम है एक तरीके से उनके, एक है कि हमें डी नेट न्यूट्रलाइज करना है, यानी कोई चीज़ जो आज हमें एक गिवन रियलिटी की तरह लग रही है, एक ऐसा लग रहा है जैसे जो ऑब्जेक्टिव है, यूनिवर्सल है, लेकिन वह वास्तव में सामाजिक रूप से रचित होती है, तो इसे समझना है और इसे इसकी व्याख्या करनी है। दूसरा जो उद्देश्य है वो है इंटर सब्जेक्टिव मीनिंग्स को समझना। Social constructivism के दो उद्देश्य हैं, ये मैंने बता दिए लास्ट स्लाइड में। अब हम ये देखते हैं कि अगर कुछ जो अब तक हमने पढ़ा है उन विशेषताओं को लेते हुए और अगर एक जगह हम समराइज़ करें तो सामाजिक रचनावाद की जो मेथडोलॉजी है वो क्या है। तो सामाजिक रचनावाद जो मानता है कि <clears throat> यानी ऑन्टोलॉजी क्या है कि रियलिटी है वह सोशली कंस्ट्रक्टेड है, न कि एक गिवन रियलिटी के रूप में एक्सोजीनसली अवेलेबल है, ऐसा नहीं है। यानी व्यक्ति और रियलिटी, एजेंट और रियलिटी है वो म्यूचुअली कंस्ट्रक्टेड है। आइडिएशनल है, यानी आइडियाज़, नॉर्म्स इनके प्रति प्रतिबद्धता है। ये हमने देख ली कि किस प्रकार आइडियाज़ हैं और नॉर्म्स हैं वो रियलिटी को और नॉलेज को शेप देते हैं। इंटरप्रिटेशन, यानी किसी न किसी तरीके से इंटरप्रिटेशन के प्रति इनकी जो मेथडोलॉजी है वो प्रतिबद्ध है, क्योंकि इंटरप्रिटेशन से ये इंटर सब्जेक्टिव मीनिंग्स हैं उनको उन तक पहुंचना चाहते हैं। कंटिंजेंट जनरलाइजेशन, कंटिंजेंट जनरलाइजेशन का अर्थ है कि जो रैशनलिस्ट सिद्धांत हैं ये मेटा नैरेटिव में बिलीव करते हैं, ग्रैंड थियरी में बिलीव करते हैं। मेटा नैरेटिव ग्रैंड थियरी से तात्पर्य है जो एक सिद्धांत से एक तरीके से उस सिद्धांत को यूनिवर्सली क्लेम करते हैं कि यथार्थ ऐसा है या ऐसा हमें उसने समझने की ज़रूरी है, लेकिन यानी यह बात पूरी दुनिया पर लागू होती है। इस प्रकार से ये यथार्थ को समझते हैं, यानी बिग ट्रू, इसे बिग टी भी कहा जाता है कि जो सार्वत्रिक सत्य की बात करते हैं कि ये है, this is true, this is truth. लेकिन जो क्रिटिकल थियरी से प्रभावित सिद्धांत हैं वो ये मानते हैं कि ऐसा नहीं है या ऐसा गलत है। यूनिवर्सली सिद्धांत, यूनिवर्सली ट्रूथ है वह उसे क्लेम नहीं किया जा सकता, क्योंकि क्लेम की जो ट्रूथ है उसकी रचना किस पर टिकी हुई है, कॉन्टेक्स्ट पर टिकी हुई है, क्योंकि वह सोशली कंस्ट्रक्टेड है, वह नॉर्म्स से कंस्ट्रक्टेड है। तो ये कहना कि यह ट्रूथ है, यह यूनिवर्सली क्लेम करना गलत है। इसलिए ये इतने जनरलाइजेशन के समर्थक नहीं हैं कि पूरी दुनिया को एक यथार्थ में बताया जा सके। ये कहते हैं कि हमें कंटिजेंट जनरलाइजेशन यानी छोटे-छोटे भागों के ट्रुथ को पकड़ना चाहिए और ये यूनिवर्सल ट्रुथ के दावा है वह गलत है। यानी स्मॉल टी यानी छोटे-छोटे कोई भी प्रकार के भाग हो सकते हैं, ये समाज सामाजिक भी हो सकते हैं, भौगोलिक भी हो सकते हैं, सांस्कृतिक भी हो सकते हैं, यथार्थ को प्रभावित करने वाले किसी भी नॉर्म्स के आधार पर इनका विभाजन हो सकता है। यानी एक तरीके से ट्रुथ हैं वो कई हैं, many truths, truth are context dependents and truth is socially constructed. तो ये जो संकल्पना है कंटिजेंट जनरलाइजेशन यानी यूनिवर्सल जनरलाइजेशन की बजाय कि हमें इतना सामान्यीकरण नहीं करना है कि पूरी दुनिया या पूरी यथार्थ को हम एक ही लेंस से देखें या एक ही सिद्धांत के रूप में उसे समझाने की कोशिश करें, हमें कंटिजेंट जनरलाइजेशन यानी छोटे-छोटे सत्य को तलाशना है, कई सत्य हैं। Dialectical constitution of knowledge and reality ये हम देख चुके हैं, लेकिन एक बार फिर देखते हैं। दूसरा है mutual constitution of agent and structure. ये जो दोनों विशेषताएं हैं ये इंटरनेशनल रिलेशन में जो एजेंट स्ट्रक्चर डिबेट और दूसरा जो मैंने बताया कि किस प्रकार Social constructivism है वो रैशनलिस्ट थियरी और जो क्रिटिकल थियरी है उनके बीच में गैप को ब्रिज करना चाहते हैं, उन दोनों का ये आधार है। तो नॉलेज एंड रियलिटी और एजेंट एंड स्ट्रक्चर ये म्यूचुअली कंस्टिट्यूट कैसे हैं? सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट ये कहते हैं कि एजेंट है वो यथार्थ को एजेंट यथार्थ को आकार देता है, शेप देता है, और यह एजेंट अपने एक्शन से देता है। जो उसका एजेंट का जो एक्शन और इंटरेक्शन है उससे यथार्थ आकार ग्रहण करता है। लेकिन एजेंट का जो एक्शन एंड इंटरेक्शन है वो डिपेंड करता है कि यथार्थ की जो डायनेमिक, नॉर्मेटिव, एपिस्टेमिक व्याख्या है, यानी यथार्थ की जो व्याख्या करता है एजेंट्स, उससे उसके एक्शन और इंटरेक्शन निर्धारित होते हैं। यानी हमने देखा था कि इंटरेक्शन है वो जो आइडिएशनल फोर्सेज हैं उनका सम है, वही इंटरेक्शन को प्रभावित करता है। तो यथार्थ की जो व्याख्या करता है एजेंट्स, उससे उसका कृत्य प्रभावित होते हैं। और ये जो व्याख्या है यह उसकी नॉलेज, बिलीफ, रूल्स, प्रैक्टिसेज, इन सब से प्रभावित होती है। तो किस प्रकार हम देखते हैं कि एजेंट स्ट्रक्चर को शेप दे रहा है, वहीं स्ट्रक्चर की जो स्ट्रक्चर है उसकी जो व्याख्या है वही एजेंट के एक्शन और इंटरेक्शन को प्रभावित कर रही है। तो यहाँ ये जो पॉइंट है कि म्यूचुअली कंस्टिट्यूटेड हैं, यह ही वो गैप ब्रिज करने वाली बात है, क्योंकि जो रैशनलिस्ट हैं वो तो मानते हैं कि एजेंट हैं वो स्वतंत्र हैं, उसका समाज से संबंध नहीं है, वो एक गिवन रियलिटी के रूप में एक्सोजीनियसली होता है, इंडिपेंडेंट है। और जो क्रिटिकल थियरिस्ट हैं वो ये मानते हैं कि सब कुछ ही बिलीफ सिस्टम और यानी स्ट्रक्चर है वो ज़्यादा कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यथार्थ है वो डिस्कर्सिव तरीके से ही शेप लेता है। तो इन दोनों के बीच में म्यूचुअली कंस्टिट्यूट मान के सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट है ये इस गैप को ब्रिज करने की कोशिश करते हैं। इस गैप को इस सेंस में भी ब्रिज करते हैं कि रैशनलिस्ट हैं वो मटेरियल को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं, भौतिक को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं, और इधर जो क्रिटिकल थियरिस्ट होते हैं वो आइडियाज़ को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। वहीं Social constructivism का जो आइडिएशनल के प्रति प्रतिबद्धता है, ये ये कहते हैं कि आइडिएशनल के प्रति प्रतिबद्धता हमारी मटेरियल रियलिटी को नकार नहीं करती, यानी वो उसे नकारती नहीं है। वो ये कहती है कि मटेरियल रियलिटी महत्वपूर्ण है, लेकिन मटेरियल रियलिटी है वो किसका परिणाम है, एजेंट के एक्शन और इंटरेक्शन का परिणाम है। लेकिन मटेरियल रियलिटी महत्वपूर्ण इस सेंस में है कि उसकी व्याख्या ही एजेंट के एक्शन और इंटरेक्शन को शेप देती है। तो इस तरीके से मटेरियल को भी महत्वपूर्ण मानते हुए आइडियाज़ को और ज़्यादा महत्वपूर्ण माना गया है Social constructivism में। उन दोनों के बीच में वो गैप को भरने की कोशिश करते हैं। Dialectical constitution of knowledge and reality भी यही है कि नॉलेज क्या है, वह रियलिटी को शेप देता है। नॉलेज नॉलेज किसके, किसका शेप तय करेगा? एजेंट के एक्शन और इंटरेक्शन को, और एक्शन इंटरेक्शन से रियलिटी बनती है। वहीं रियलिटी की जो व्याख्या है वही नॉलेज है, नॉलेज की फॉर्म में आती है और किसको प्रभावित करती है? एक्शन और इंटरेक्शन को एजेंट के। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि नॉलेज एंड रियलिटी और एजेंट एंड स्ट्रक्चर है। इस डिबेट में Social constructivism जो दो आईआर के जो जो ध्रुव हैं उनके बीच में गैप को भरने का कार्य करता है। अब हम सामाजिक रचनावाद की कुछ सिद्धांतों, कुछ विशेषताओं को, जो रैशनलिस्ट सिद्धांत हैं उनकी तुलना करके देखते हैं तो कुछ आपको और ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे रैशनलिस्ट सिद्धांत है वो सब्सटेंटिव थियरी है, ये हमने देख लिया। कंस्ट्रक्टिविज्म जबकि सोशल थियरी है। Constructivism सोशल थियरी हैं, इनमें पुराने जो विचारक हैं जिनको अक्सर हम राजनीति विज्ञान में पढ़ते हैं, उनमें एक वेबर का नाम महत्वपूर्ण है जो मेथडोलॉजी यानी इस तरीके से जो सोशियोलॉजिकल टर्न है उनका लिए उनका काम है और उनका रुझान है। तो अगर कहीं भी क्वेश्चंस में ऑप्शंस वेबर हो तो हमें सोच समझकर उसका आंसर देना है। जो रैशनलिस्ट हैं वो यथास्थितिवादी हैं। ये बात नई है कि नियो नियो डिबेट के जो दोनों पार्टिसिपेंट हैं वो यथास्थितिवादी हैं, जो व्यवस्था है उसी का ही, उसके ही संरक्षण का समर्थन करते हैं। जैसे नियो रियलिस्ट ने कहा कि जो बाइपोलर सिस्टम है उसी से ज़्यादा स्टेबिलिटी आती है, लेकिन कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं वो बदलाव की इच्छा रखते हैं। जब वो ये कहते हैं कि हमें डी नेचुरलाइज करना है, डी नेचुरलाइज डी डी न्यूट्रल करना है, सॉरी, यानी जो चीज़ें गिवन रियलिटी के रूप में हो गई हैं उन्हें हमें ये देखना है कि ये गिवन नहीं है जबकि सोशली कंस्ट्रक्टेड है। और दूसरा जो उनका एम है वो भी यही है कि वह यथार्थ जो सोशली कंस्ट्रक्टेड है वह सोशली कंस्ट्रक्टेड कैसे है, वो कौन से इंटरसब्जेक्टिव मीनिंग्स हैं, उन्हें तलाशना है, उनकी खोज करनी है। तो इन सब उद्देश्यों के साथ वो बदलाव के समर्थक हैं।
रैशनलिस्ट एक्टर को एज प्री सोशल मानते हैं, उसको समाज से अलग है, समाज से इंडिपेंडेंट है, समाज से प्रभावित नहीं है। वहीं सोशल कंस्ट्रक्टिव सोशल मानते हैं। ये कहते हैं कि इंटरेस्ट हैं वो फिक्स्ड है। फिक्स्ड कैसे हैं? एक तो मटेरियल इंटरेस्ट पर ये फोकस करते हैं। ये कहते हैं कि जो मिलिट्री स्ट्रेंथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वही इंटरेस्ट है और यह फिक्स्ड है। भले ही कोई एनार्की है, यानी अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में एनार्की है, उस एनार्की में कोई भी एक्टर है उन सब के इंटरेस्ट यही हैं और ये फिक्स्ड हैं, डिपेंड नहीं करता एक्टर कौन है। वहीं सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट ये कहते हैं कि भले ही इंटरेस्ट मटेरियल हों, ठीक है, ये मटेरियल जो है उसको रिजेक्ट करके नहीं चलते हैं। ये कहते हैं कि भले ही इंटरेस्ट मटेरियल हैं लेकिन ये फिक्स्ड नहीं है, ये भी सोशली कंस्ट्रक्टेड हैं। और ये सोशली कंस्ट्रक्टेड कैसे हैं ये हमने देख लिया। नियो रियलिस्ट जो रैशनलिस्ट हैं वो एनवायरनमेंट और कल्चर का जो प्रभाव मानकर चलते हैं वो इतना ही चलते हैं कि एनवायरनमेंट है वो रेगुलेट करता है, यानी नियमित करता है और एज ए कांस्टेंट के रूप में काम करता है, यानी एजेंट के जो एक्शन हैं उनको, उनका नियमन और एक तरीके से उनका बाधा के रूप में उन्हें सीमित करता है, इतना ही कार्य करता है। जबकि सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं वो ये कहते हैं कि पर्यावरण और संस्कृति, यानी जो इकोसिस्टम जिसमें एजेंट और एजेंसी काम कर रहे हैं और वह संस्कृति जिसके तहत वो काम कर रहे हैं, ये दोनों सिर्फ और सिर्फ रेगुलेट और कांस्टेंट ही नहीं करती, वो कंस्ट्रक्ट करती हैं, वो मीनिंग को कंस्ट्रक्ट करती हैं, यानी एजेंट के एक्शन को कंस्ट्रक्ट करती हैं, लेजिटिमेसी के मीनिंग को कंस्ट्रक्ट करती हैं, संरचनाओं को <clears throat> shape प्रदान करती है, उन्हें अर्थ प्रदान करती है, उनके रूपांतरण को आकार देती हैं। तो एनवायरनमेंट और कल्चर का इम्पैक्ट को ये ज़्यादा मानकर चलते हैं। रैशनलिस्ट लॉजिक ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज में बिलीव करते हैं, जबकि कंस्ट्रक्टिविस्ट लॉजिक ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज के साथ साथ लॉजिक ऑफ अप्रोप्रिएटनेस में भी बिलीव करते हैं। जहाँ तक शक्ति की संकल्पना का सवाल है, रैशनलिस्ट की जो शक्ति की संकल्पना है वो वो वाली है कि ए से ए ने बी से सी कार्य करवा लिया जो अन्यथा बी नहीं करने वाला था। तो यहाँ हम शक्ति की परिभाषा यह देखते हैं कि उसने उसमें व्यवहार में परिवर्तन करवा लिया, यानी सी कार्य बी अदरवाइज नहीं करवाता, लेकिन ए ने अपनी शक्ति के इस्तेमाल से करवा लिया, तो यह कार्य व्यवहार में परिवर्तन के रूप में दिखता है। लेकिन Social constructivism की जो शक्ति की संकल्पना है वो इससे बहुत आगे जाते हैं। वो ये कहते हैं कि शक्ति है वह सिर्फ और सिर्फ व्यवहार में परिवर्तन नहीं है। शक्ति व्यवहार में परिवर्तन के साथ साथ वह अर्थ प्रदान करती है, मीनिंग प्रदान करती है। शक्ति यानी एजेंडा सेट करने में एक तरीके से महत्वपूर्ण है कि शक्ति ही तय करती है कि हम विकास के लिए लड़ें, लेकिन विकास की परिभाषा क्या है, इसी से यही शक्ति का रोल है, कॉन्स्टिट्यूटिव रोल है। तो उसे अर्थ प्रदान करती है। शक्ति एक तरीके से व्यवहार परिवर्तन के साथ साथ जो एक्टर हैं उसकी जो आइडेंटिटी है, इंटरेस्ट है, इनको भी स्वरूप प्रदान करती है। यानी सिर्फ और सिर्फ व्यवहार नहीं, क्या यथार्थ क्या है उसका शेप देना का कार्य भी शक्ति ही माना जाता है। अनार्की की जहाँ तक बात है, वेंट का जो आर्टिकल था वो अपने सामान्यतः पढ़ते हैं तो सामाजिक रचनावाद से तात्पर्य वेंट और वेंट का बस अनार्की की जो संकल्पना है उसको ही मानते हैं। ऐसा नहीं है, ये अनार्की के अलावा भी बहुत सारे टॉपिक पे संरचनावादियों ने, सामाजिक संरचनावादियों ने कार्य किया है। तो सामाजिक संरचनावादी जो अराजकता की अवधारणा है उस पर वो अलग दृष्टिकोण रखते हैं। रैशनलिस्ट क्या मानते हैं? रैशनलिस्ट की जो अराजकता की धारणा है वो क्या है कि अराजकता है वह गिवन है, प्री सोशल है और उसकी एक फिक्स्ड संकल्पना है। फिक्स्ड है क्या है कि भी स्टेट को स्वयं ही हेल्प करनी है, कोई और करने वाला नहीं है। सेल्फ हेल्प के रूप में अनार्की को डिफाइन करते हैं। वहीं अराजकतावादी ये कहते हैं कि अनार्की है वो फिक्स्ड नहीं है, वेंट ने ये कहा कि अनार्की एक तरीके से खाली पात्र है, उस खाली पात्र में डिपेंड ये करता है कि हम कौन सी स्ट्रक्चर डालते हैं। हम जैसी स्ट्रक्चर डालते हैं वैसा अराजकता का स्वरूप हो जाता है। यानी एक्टर्स जैसी स्ट्रक्चर डालेंगे, एक्टर्स जैसी स्ट्रक्चर निर्मित करेंगे, वह स्ट्रक्चर डिफाइन करेगी अराजकता क्या है। तो वेंट ये कहना चाहते हैं कि अराजकता वही है जो राज्य उसे स्वरूप प्रदान करते हैं, यह फिक्स्ड नहीं है। जो राज्य उसे स्वरूप प्रदान करते हैं वही अराजकता है। वेंट ने तीन तरह के वैल्यू सिस्टम के आधार पर व्याख्या की कि अगर हम होब्स, लॉक और कांट, इन तीन होब्स की जो संकल्पना है वो एक तरीके से एनिमिटी, लॉक फ्रेंडशिप, और इन तीन के आधार पर अगर देखें तो तीन तरह की अराजकता का निर्माण होता है। ये जो अराजकता है, वेंट का जो कहने का तात्पर्य है वो ये है कि अराजकता है वह एक गिवन रियलिटी के रूप में नहीं है जैसा कि रैशनलिस्ट मानते हैं, जबकि अराजकता एक सामाजिक कंस्ट्रक्शन है। एजेंट है वो एजेंसी कौन सी स्ट्रक्चर को उसमें पुट करते हैं, एक खाली बर्तन के रूप में है, और वो जैसे ही स्ट्रक्चर उसमें पुट करते हैं वैसे स्ट्रक्चर के आधार पर वह स्वरूप ले लेती है। तो उन्होंने तीन जो प्रचलित धारणा थी उनके आधार पर तीन तरह के एक तरीके से डिफाइन किया कि होब्स में ये है कि होब्सियन अगर आधार पर देखें तो राज्य हैं यानी एक्टर्स हैं वो इनेमी के रूप में अपने आप को अगर देखते हैं, लोकियन सिस्टम में राज्य अगर अपने आप को राइवल के रूप में देखते हैं, और कांटियन सिस्टम में अगर राज्य अपने आप को फ्रेंड के रूप में देखते हैं तो अराजकता का प्रकार अलग-अलग होगा, अराजकता अलग तरीके से डिफाइन होगी। जहाँ होब्सियन सिस्टम में अराजकता होगी वो ये होगी the war of all against all, यानी सब एक दूसरे से प्रति युद्ध कर रहे हैं। सेल्फ हेल्प सिस्टम ही होगा भी, अगर खुद सहायता करो तो मजा है, कोई और आपकी सहायता करने वाला नहीं है। सर्वाइवल ही इनका लक्ष्य होगा। सिक्योरिटी है वो डीप कॉम्पिटिटिव होगी, जीरो सम गेम होगा, यानी एक का इंटरेस्ट दूसरे का लॉस होगा। राज्य अगर सुरक्षा चाह रहा होगा तो भी ऐसा काम लगेगा कि राज्य पावर सीकिंग कर रहा है। यानी होब्स के अगर होब्स आधारित अगर संरचना हम डालते हैं, होब्स की वैल्यूज आधारित, होब्स की थॉट, तो उससे सर अनार्की है वो कैसी निर्मित होती है। अगर हम लोग की ये मानते हैं कि राज्य अपने आप को इनेमी मानने की बजाय अगर राइवल मानते हैं, तो ऐसे कार्य करेंगे जो एक दूसरे की संप्रभुता, लाइफ एंड लिबर्टी के अधिकार को तो मान्यता देते हैं, यानी जो एटलीस्ट एक के अस्तित्व को तो मान्यता देते हैं, भले ही वो हिंसा का सहारा लेते हैं। और वहीं अगर कांटियन संरचनाएं वो डालेंगे, यानी राज्य कांटियन जो फिलोसफी है उसमें अगर बिलीव करें, तो अनार्की का जो स्वरूप होगा वो ये होगा कि एक दूसरे से कितने ही कैसे ही संबंध हो, लेकिन वो दो साधारण नियमों पर सहमत होंगे। वो नियम ये होंगे कि रूल ऑफ नॉन वायलेंस, यानी विवाद और बिना युद्ध के हम मामले रिजॉल्व कर सकते हैं। दूसरा, अगर किसी अन्य यानी थर्ड पार्टी के साथ सुरक्षा का इश्यू आएगा, सुरक्षा खतरे में पड़ेगी, तो सारे टीम के रूप में काम करेंगे, यानी नॉन वायलेंस और टीम वर्क के रूप में काम करने पर सहमति बनेगी। तो इस तरीके से वेंट ने anarchy is what state make of it, इनका आर्टिकल था anarchy is what state make of it, यानी अनार्की क्या है जैसी राज्य बनाते हैं, ये वेंट का आर्टिकल है। तो उसमें इन्होंने अराजकता की यह व्याख्या की। रैशनलिस्ट की जो मेथोडोलॉजी है वो इंडिविजुअलिस्ट ऑन्टोलॉजी पर आधारित है, यह हमने देख लिया। और सामाजिक संरचनावादी हैं वो होलिस्ट ऑन्टोलॉजी और सोशली कंस्ट्रक्ट रियलिटी में बिलीव करते हैं। सोशली इसके अलावा ये इंटरप्रिटेशन में बिलीव करते हैं। इंडिविजुअल ऑन्टोलॉजी है वो क्या है, एजेंट सेंट्रिक है। एजेंट सेंट्रिक, एजेंट सेंट्रिक है क्योंकि ये मानते हैं कि जो एजेंट है वो रैशनलिस्ट हो, इगोइस्ट है, और एजेंट ही महत्वपूर्ण है क्योंकि एजेंट के जो एक्शन है वही यथार्थ है, वही यथार्थ को तय करते हैं, या यथार्थ प्री गिवन है, लेकिन एजेंट के एक्शन महत्वपूर्ण है और एजेंट है वो सोशली कंस्ट्रक्टेड नहीं है, यानी एक तरीके से प्री सोशल है, यानी सोशल से इंडिपेंडेंट है। वहीं जो सामाजिक संरचनावादी हैं, इंटरप्रिटेशन, इंटरसब्जेक्टिव मीनिंग महत्वपूर्ण है, क्योंकि इंटरसब्जेक्टिव मीनिंग ही एक्शन एंड इंटरेक्शन को शेप देते हैं और एक्शन एंड इंटरेक्शन ही रियलिटी को शेप देते हैं। तो ये ये जो पूरी प्रोसेस है, ये यहाँ गलत लिखा गया, ये जो पूरी प्रोसेस है इसको महत्वपूर्ण मानते हैं। तो ये एक तरीके से एजेंट सेंटर की बजाय प्रोसेस सेंट्रिक मेथडोलॉजी में बिलीव करते हैं। अब अगर हम बात करें कि सामाजिक रचनावाद है वो क्या एक ही वेरिएंट है क्या उसका, या उसके कई वेरिएंट्स हैं, तो अलग-अलग बातें सामने आती हैं। जैसे अलग-अलग वर्गीकरण आते हैं। एक ये वर्गीकरण आता है कि हम सामाजिक संरचनावादियों को दो भागों में बांट सकते हैं। एक वो जो ऑर्गेनाइजेशनल थियरी से प्रेरणा लेते हैं, उनमें आते हैं James March and John Mayer, और दूसरे वो जो डिस्कर्सिव एनालिस्ट और जो फोकाल्टियन यानी माइकल फोकाल्ट से प्रेरणा लेते हैं वो वाले सामाजिक संरचनावादी। इसके अलावा किसको वरीयता देते हैं उसके आधार पर भी सामाजिक संरचनावादियों को कई भागों में, दो भागों में बांटा जा सकता है। जो एजेंट को प्राथमिकता देते हैं, वहीं कुछ सामाजिक संरचनावादी स्ट्रक्चर को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं, लेकिन दोनों म्यूचुअली कंस्टिट्यूटेड हैं, इस पर विवाद नहीं है। कुछ सामाजिक संरचनावादी इंटरस्टेट यानी राज्यों के बीच क्या होता है उसको ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं, वहीं कुछ सामाजिक संरचनावादी ये कहते हैं कि राज्यों से परे ट्रांसनेशनल क्या हो रहा है यह ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सामाजिक विज्ञान की संभाव्यता क्या है, पॉसिबिलिटीज़ क्या है, उस पर भी सामाजिक संरचनावादी सहमत नहीं है। इवन सामाजिक संरचनावादियों की सहमति या उनके वर्गीकरण की बात करें तो इस पर भी सहमति नहीं है कि क्या इनका वर्गीकरण करना ज़रूरी है या नहीं है। प्राइस रूस समिट हैं वो ये कहते हैं कि यह वर्गीकरण करना ज़रूरी ही नहीं है। वहीं दूसरे जो लोग हैं जैसे फेरल हैं, फियरसन हैं, वेंट हैं, होप हैं और वेबर हैं, वो ये कहते हैं कि नहीं, वर्गीकरण करना चाहिए क्योंकि अलग-अलग प्रकार के सामाजिक संरचनावादी हैं, यानी वेरिएंट्स हैं, अलग-अलग वेरिएंट्स मौजूद हैं।
होफ 1998 में सामाजिक संरचनावादी हैं उनको दो भागों में बांटते हैं, कन्वेंशनल Constructivism और क्रिटिकल Constructivism. कन्वेंशनल Constructivism वो हैं जो मेन स्ट्रीम आईआर और क्रिटिकल थियरी के बीच संचालित होते हैं, जो अब तक हमने पढ़ा एक तरीके से वो कन्वेंशनल कंस्ट्रक्टिविस्ट माने जाते हैं। क्रिटिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट वो हैं जो एक तरीके से क्रिटिकल थियरी के और ज़्यादा नज़दीक हैं, या यूँ कहें कि क्रिटिकल थियरी को ही आधार, यानी क्रिटिकल थियरी की जो मेथडोलॉजी है उसी पर आधारित है। एडलर ने उन्नीस सौ सत्तानवे में ये कहा कि सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं वो रैशनलिस्ट और इंटरप्रेटिव एपिस्टेमोलॉजी हैं उनके बीच में मिडल ग्राउंड का काम करते हैं। इंटरप्रेटिव एपिस्टेमोलॉजी जो पोस्ट मॉडर्न और क्रिटिकल थियरिस्ट हैं वो हैं। रैशनलिस्ट हमने देख लिया जो नियो नियो डिबेट थी, यानी नियो लिबरलिज्म और नियो रियलिज्म, नव उदारवाद नव यथार्थवाद। फियरसन एंड वेंट ने कहा कि Constructivism के तीन स्ट्रैंड हैं, ये Constructivism के तीन स्ट्रैंड मानते हैं और ये स्ट्रैंड डिपेंड करते हैं कि वो दो एपिस्टेमोलॉजिकल क्वेश्चन हैं, यानी दो ज्ञान मीमांसीय क्वेश्चंस हैं, उनका वो जवाब कैसे देते हैं। वो दो ज्ञान मीमांसीय क्वेश्चन क्या हैं, उनका सार ये है कि पहला क्वेश्चन ये है कि क्या ऑब्जेक्टिव ट्रूथ संभव है, यानी एक तरीके से रिलेविस्ट जो रिलेटिविज्म है या रिलेटिविस्ट स्टैंड है उसको ये कवर करता है कि भी क्या एजेंट के बदलने से नॉलेज बदल नहीं जाएगा, यानी सिर्फ और सिर्फ ऐसा यूनिवर्सल और ऑब्जेक्टिव ट्रूथ संभव है या नहीं है। और दूसरा है जो यूनिटी ऑफ साइंस वाला है कि क्या यूनिटी यानी साइंस के जो मेथड्स हैं वो उस पर लगाए जा सकते हैं। तो इन दोनों प्रश्नों के रिप्लाई में अलग-अलग रिप्लाई आते हैं। यानी दूसरा जो प्रश्न है वह है प्राकृतिक, क्या प्राकृतिक विज्ञान की तरह जो कोजल एक्सप्लेनेशन है वह संभव है।
इन दोनों प्रश्नों के आधार पर तीन तरह के Constructivism माने। पहले हैं पॉजिटिविस्ट, जो ये मानते हैं कि हाँ ऑब्जेक्टिव ट्रूथ भी संभव है और कॉजल एक्सप्लेनेशन भी संभव है। दूसरे हैं इंटरप्रेटिविस्ट, जो पहले को तो यस करते हैं लेकिन दूसरे को नो करते हैं। और तीसरे हैं पोस्ट मॉडर्निस्ट, जो तीनों को नो करते हैं, दोनों को नो करते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं कि Social constructivism एक तरीके से जो रैशनलिस्ट सिद्धांत हैं और जो क्रिटिकल सिद्धांत हैं उनके बीच में ब्रिज का ही काम करते हैं। अब डिपेंड ये करता है कि उनकी जो पोजीशन है वो रैशनलिस्ट के पास है या क्रिटिकल थियरी के पास है। Constructivism में दो और भी वेरिएंट्स माने गए। एक है नॉर्थ अमेरिकन वेरिएंट जिसे कन्वेंशनल Constructivism कहा जा सकता है, और दूसरा है the European variants जिसे इंटरप्रेटिविस्ट Constructivism कहा जा सकता है। जो कन्वेंशनल Constructivism है वो सोशल नॉर्म्स और आइडेंटिटी की भूमिका को महत्वपूर्ण मानते हैं, लेकिन इंटरप्रेटिविस्ट जो हैं वो नॉर्म्स की बजाय लैंग्वेज, लिंग्विस्टिक और सोशल डिस्कोर्स को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं। कन्वेंशनल कंस्ट्रक्टिविस्ट की जो मेथडोलॉजी है वो पॉजिटिविस्ट है और इनकी जो मेथडोलॉजी है वो पोस्ट पॉजिटिविस्ट है, यानी इंटरप्रिटेशन, मल्टीपल रियलिटीज़ को इम्पोर्टेंट मानते हैं। ये कौन-कौन है? यद्यपि कोई भी सिद्धांतकार होते हैं उनका इतना क्लियर कट वर्गीकरण संभव नहीं है, लेकिन मोटा-मोटी जो सामान्यतः होता है वो है कि वेंट, एडलर, ओनफ, रगी एंड कैटजेनस्टीन तो कन्वेंशनल है, Frederick Kratzwill and Ted Hope का इंटरप्रेटिविस्ट कंस्ट्रक्टिविस्ट है। Constructivism के तीन और रूप भी हैं, वो इस पर डिपेंड करता है कि वो किसको ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं। जैसे वेंट हैं, वेंट ये कहते हैं कि इंटरस्टेट हैं यानी अंतर्राष्ट्रीय हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, राज्यों के अंदर क्या हो रहा है उसकी परवाह नहीं करते, राज्यों के अंदर क्या हो रहा है उसकी परवाह नहीं करते, इंटरस्टेट है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वहीं पीटर कैटजेनस्टीन है वो ये कहते हैं कि घरेलू है वह ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यानी किसी देश की जो नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो कैसे शेप लेती है। वहीं रगी और क्रेचोविल हैं वो इन दोनों के बीच में इन दोनों को ही मानते हैं, यानी यूनिट और सिस्टमेटिक दोनों ही महत्वपूर्ण हैं। तो इस तरीके से ये सामाजिक संरचनावादी हैं जो अलग-अलग यूनिट, स्ट्रक्चर इन सबको महत्ता देते हैं। Social constructivism मुख्य रूप से एक ऑन्टोलॉजिकल और एपिस्टेमोलॉजिकल रुझान हैं जो रैशनलिस्ट और क्रिटिकल थियरी के बीच में स्थित हैं, उनकी अपनी जो यथार्थ और ज्ञान यानी नॉलेज और रियलिटी, नॉलेज और रियलिटी का म्यूचुअल कंस्टिट्यूशन, एजेंट और स्ट्रक्चर का म्यूचुअल कंस्टिट्यूशन, इन के आधार पर वो किस प्रकार से बीच में सेटल्ड हैं, यानी कैसे वो उस गैप को ब्रिज करते हैं। तो ये थे Social constructivism के मुख्य आधार और किस आधार पर वो इन दोनों से अलग हैं, उनके विभिन्न प्रकार क्या हैं, मुख्य जो सिद्धांतकार हैं वो कौन हैं, उनको किस कैटेगरी में डाला जा सकता है। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो शेयर करें, लाइक करें। ये मेरे चैनल जो टेलीग्राम, फेसबुक और यूट्यूब हैं, मेरा यूट्यूब चैनल है। Thank you so much.